Hello friends, good evening all of you. स्वागत करता हूं आपका अपने परिवार innovationwifistudy में। तो आशा करता हूं आप बढ़िया होंगे और आपकी तैयारी भी बढ़िया चल रही होगी। तो आज मैं आपके लिए jet 2020 प्रवेश प्रक्रिया की अनुसूची लेके आया हूं। भी आप counselling किस प्रकार से करवा सकते हैं, लास्ट डेट क्या रहेगी counselling करवाने की, फर्स्ट लिस्ट कब आएगी, सेकंड लिस्ट कब आएगी, उसमें upward आप किस प्रकार से लगा सकते हैं, तो वो सारी की सारी डिटेल आज इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। sports counselling कब होने वाली है, ठीक है ना। तो बने रहिएगा हमारे साथ लास्ट तक पूरी इंक्वायरी के साथ, ठीक है। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, पास में लगे बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि न्यू अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नंबर जो ऑप्शन है वो आपको सामने है, ऑनलाइन एडमिट कार्ड अवेलेबल, यानी ऑनलाइन जो एडमिट कार्ड थे वो बाईस नौ दो हज़ार बीस आपने डाउनलोड कर ही लिया। उसके बाद में यहाँ पे एग्जाम डेट दिखा रखी है दो नंबर पॉइंट पे उनतीस नौ दो हज़ार बीस, ठीक है। एग्जाम भी आपने दे दिया। उसके बाद में तीन नंबर जो महत्वपूर्ण पॉइंट आपका वो है display of OMR sheet and answer key, यानी ओएमआर शीट एवं उत्तर कुंजी का प्रदर्शन किया जा रहा है वो आपका दो यानी दो अक्टूबर 2020 यानी फ्राइडे आज के दिन आपकी answer key आ चुकी है। उसके बाद में चार नंबर जो पॉइंट आपका वो है last date of objection if any with depositing R S five hundred यानी पाँच सौ रुपये के साथ। यानी अगर आपको कोई भी क्वेश्चंस में ऑब्जेक्शन ऑब्जेक्शन करना है तो उसकी जो अंतिम डेट रहेगी वो आपकी चार अक्टूबर रहेगी। चार अक्टूबर से पहले पहले आप कोई भी क्वेश्चंस पे ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं, पाँच सौ रुपये उसकी फ़ीस रहेगी, ठीक है। लास्ट डेट है ऑब्जेक्शन करने की वो है चार अक्टूबर 2020 संडे के दिन, ठीक है। उसके बाद में डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट यानी रिजल्ट की जो घोषणा होगी फाइव नंबर पे वो है नौ अक्टूबर को आपकी रिजल्ट आएगा। उसके बाद में opening of online option form यानी ऑनलाइन विकल्प फॉर्म जो आपके counselling के जो फॉर्म है वो नौ दस यानी नौ अक्टूबर को आपके counselling के फॉर्म ओपन हो जाएंगे। आप counselling के counselling का जो फॉर्म है वो अप्लाई कर सकते हैं नौ अक्टूबर को। उसके बाद में सात नंबर पे जो पॉइंट आपका वो है last date of depositing the online option form fees and editing, यानी ऑनलाइन विकल्प फॉर्म शुल्क जमा कराने व सुधार करने की अंतिम जो तिथि होगी, डेट होगी, वो तेरह अक्टूबर होगी। यानी आपने अगर ये मान लो बाय चांस नौ अक्टूबर को आपने फॉर्म अप्लाई कर दिया और उसमें कोई गलती होगी, बाय चांस कोई त्रुटि हो गई, तो आप उसे तेरह अक्टूबर से पहले पहले उसे एडिटिंग कर सकते हैं यानी सुधार सकते हैं उसको, ठीक है ना।
तेरह अक्टूबर रहेगी लास्ट डेट counselling के फॉर्म की। उसके बाद में आपकी जो पहली लिस्ट आएगी, पहली जो लिस्ट आएगी, आठ नंबर जो पॉइंट है आपका वो है, जो पहली लिस्ट आएगी वो आएगी सत्रह अक्टूबर को आपकी पहली लिस्ट आएगी सैटरडे, ठीक है। पहली लिस्ट आपकी counselling की पहली लिस्ट सत्रह अक्टूबर को आएगी। उसके बाद में अगर बाय चांस आपको कॉलेज पसंद नहीं आता है, ये मान लो भी कोई फ्रेंड्स है उसको कॉलेज मिला और उसको वो कॉलेज पसंद नहीं आया तो वो upward लगा सकता है। तो upward लगाने की नौ नंबर जो ऑप्शन है, नौ नंबर जो पॉइंट है, उसमें यही बताया गया है upward लगाने की जो अंतिम डेट है वो बीस अक्टूबर है, ठीक है ना। बीस अक्टूबर तक आप upward लगा सकते हैं फर्स्ट counselling में। बात आगे समझ में। अब इसमें upward लगाने के बाद में आपको सेकंड counselling में इसका कॉलेज मिलेगा, ठीक है ना। बात आगे समझ में। फर्स्ट counselling में अगर आपको कॉलेज पसंद नहीं आता है, दूर है, किसी कारणवश आप वहाँ पे नहीं जा सकते, तो आप उसमें upward लगा सकते हैं और upward लगाने की जो लास्ट डेट है वो बीस अक्टूबर है। उसके बाद में दस नंबर जो पॉइंट आपका वो है सेकंड counselling का। सेकंड जो counselling लिस्ट आएगी वो आएगी चौबीस अक्टूबर को, चौबीस अक्टूबर दो हज़ार बीस को सैटरडे के दिन आपकी सेकंड counselling आएगी। उसके बाद में उसका अगर सेकंड counselling में भी आप अगर आपको सेकंड counselling में उसके बाद में इसमें बोला गया last date of accepting allotment and depositing the fees online, यानी आवंटन स्वीकार करने और स्कूल शुल्क जमा कराने की अंतिम जो तिथि होगी वो छब्बीस होगी भाई, ठीक है ना। छब्बीस तारीख होगी, छब्बीस दस, छब्बीस अक्टूबर इसकी लास्ट डेट होगी। उसके बाद में इसने बोला है भी बारह नंबर जो ऑप्शन है, बारह नंबर जो पॉइंट है उसमें बोला गया है reporting with the original document, यानी आपको डॉक्यूमेंट जमा करवाने हैं कॉलेज में मूल दस्तावेजों के साथ पाँच बजे तक, यानी पाँच शाम के पाँच बजे तक आप दस्तावेज अपने डॉक्यूमेंट जमा करवा सकते हैं। अट्ठाईस अक्टूबर उसकी डेट रहेगी, ठीक है, अट्ठाईस अक्टूबर आपकी डेट रहेगी, उसमें आप अपने डॉक्यूमेंट जमा करवा सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पे देखिएगा लिखा गया है इफ़ सीट रिमेनिंग वैकेंट्स, यानी यदि सीटें खाली रहती है तो sports counselling होगी। तेरह नंबर जो पॉइंट है वो यही बोल रहा है, अगर सीटें खाली रहती है तो उसमें sports counselling होगी। और sports counselling में क्या है, जो opening of option form for online sports counselling, यानी उसकी जो डेट रहेगी वो तीस दस यानी तीस अक्टूबर रहेगी। sports counselling अगर सीटें खाली रहती है तो sports counselling की डेट है वो तीस अक्टूबर रहेगी। उसकी जो लास्ट डेट है फॉर्म की वो रहेगी थ्री नवंबर लास्ट डेट है। तीस अक्टूबर को फॉर्म अप्लाई होने स्टार्ट हो जाएंगे sports counselling के, और तीन नवंबर उसकी लास्ट डेट है। आप तीन नवंबर तक आप sports counselling में फॉर्म लगा सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पे जो आपका लिस्ट निकल के आएगी, display of provisional admissions list निकल के आएगी वो 6 नवंबर को, यानी आपकी जो sports counselling की जो लिस्ट आएगी वो 6 नवंबर को आएगी। बात आगे समझ में, 6 नवंबर को आपकी counselling जो sports counselling की लिस्ट है वो निकल के आएगी 6 नवंबर को। उसके बाद में आपको यहाँ पे फ़ीस जमा करवानी है कॉलेज में। Last date of depositing the online fees, आपको ऑनलाइन फ़ीस जमा करवानी पड़ेगी 9 नवंबर को। लास्ट डेट है 9 नवंबर, ठीक है ना, अंतिम तिथि होगी 9 नवंबर से पहले पहले आपको फ़ीस जमा करवानी होगी। उसके बाद में रिपोर्टिंग इन द कॉलेज, यानी कॉलेज में आपको रिपोर्टिंग यानी अपने जो डॉक्यूमेंट है sports counselling के लिए, sports counselling के लिए जो अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवाने हैं वो 10 नवंबर को करवाने हैं भाई। बात आगे समझ में ना, ये सारा का सारा खेल था अपने counselling का। upward आप किस प्रकार से लगा सकते हैं, counselling की डेट क्या रहेगी, upward की डेट क्या रहेगी, counselling में कितने पैसे लगते हैं, तो counselling में लगभग पाँच हज़ार रुपये लगेंगे भैया आपके, counselling में लगभग पाँच हज़ार रुपये लगेंगे, ठीक है ना। मिनिमम आप कम से कम पाँच कॉलेज है वो अप्लाई कर सकते हैं और पाँच से ज़्यादा मैक्सिमम आप कितने भी कर सकते हैं counselling के लिए। मिनिमम कम से कम पाँच कॉलेज आपको अप्लाई करने ही होंगे counselling में। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स इंक्वायरी आपको यानी समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी कोई भी इंक्वायरी में आपको पूछताछ करनी है या भी जानना है कुछ तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कर देना, मैं आपका सॉल्यूशन निकाल के लेके आऊँगा। अभी अगर कोई भी डाउट है इंक्वायरी में तो मैं सॉल्यूशन आपका ज़रूर लेके आऊँगा, ठीक है ना। तो इसी प्रकार के लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, पास में लगे बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि न्यू अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। अगर वीडियो अच्छी पसंद आई है तो दिल से लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर कर देना ताकि सभी दोस्तों को क्लास का लाभ मिल सके। ओके, तो आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक जय हिंद जय भारत।